Hello everyone, welcome to Kreatryx YouTube channel my dear friends, and I am back again with another strategy video for all of you. तो यार देखो, कल जब मैं एक session ले रहा था तो मुझे एक बच्चे ने सजेस्ट किया कि सर अभी हम लोगों का प्रिपरेशन ना कमजोर चल रहा है, आप हमें कुछ ऐसे टॉपिक्स हाईलाइट कर दीजिए जिनको कि हम लोग लास्ट मंथ के अंदर कवर कर सकते हैं, जिससे we can score above 50 marks. तो यार देखो, ये वीडियो ना मैं स्पेसिफिकली उन बच्चों के लिए बना रहा हूं जो इस समय पे प्रिपरेशन में एक बहुत अच्छे मुकाम पे नहीं है, लेकिन they want to do well. अब ऐसा क्यों? देखो, ऐसा नहीं है कि 50 मार्क्स आ जाने से कोई बहुत अच्छी करियर अपॉर्चुनिटी खुल जाएगी, ऐसा नहीं है कि एक टॉप आईआईटी मिल जाएगी, ऐसा नहीं है कि एक पीएसयू मिल जाएगा। लेकिन यार जब बच्चा पहला पहला अटेम्प्ट देता है ना एग्जाम का, तो एक 50 के आंकड़े को क्रॉस करने से एक कॉन्फिडेंस बनता है, एक मोटिवेशन आता है लाइफ में कि यार जब मैं इस मेहनत में इतना अचीव कर सकता हूं तो if I work really really hard I can achieve anything. तो ये उन बच्चों के लिए है वीडियो जो उस लेवल पे पहुंचना चाहते हैं, जो उस कॉन्फिडेंस को सीख कर रहे हैं, जो उस सेल्फ बिलीफ को सीख कर रहे हैं, ठीक है। तो यार यहां पे ना मैंने आप लोगों के लिए कुछ ऐसे प्रोबेबल टॉपिक शॉर्टलिस्ट किए हैं जिनमें मेरे हिसाब से GATE में क्वेश्चन पूछा जाना चाहिए और जिनको आप रिमेनिंग टाइम के अंदर कवर कर सकते हैं। तो अगर बेटा आप जो वीडियो देख रहे हैं, अगर आप भी उन बच्चों में से एक हैं जिनकी तैयारी अभी कमजोर चल रही है और उनका टारगेट है सर 50 के मार्क्स को हमें क्रॉस करना है, 50 के स्कोर को क्रॉस करना है, तो this video will be very very helpful for you. और अगर बेटा आपको वीडियो हेल्पफुल लगे तो please leave a comment at the video कि भाई आपको वीडियो कैसा लगा, did you find it helpful और नॉट। और इसको प्लीज आप लोग शेयर कर दीजिएगा ताकि ऐसे बच्चे जो कि एक सर्टेन लेवल तक पहुंचना चाहते हैं, जो कि कट ऑफ क्लियर करना चाहते हैं, 50 मार्क्स क्लियर करना चाहते हैं, उनकी मदद हो पाए, ठीक है। यहां पे सेल्फिश मत बनिएगा कि यार मैं क्यों शेयर करूं, मैं क्यों कंपटीशन बढ़ाऊं, क्योंकि यार देखो 50-60 मार्क्स लाने से शायद उस बच्चे को बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी ना मिल पाए, बट लाइफ में एक होप मिल पाए, एक सेल्फ बिलीफ मिल पाए। तो इसमें थोड़ा सा बेटा आप लोग कंसीडर कीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करेंगे, ठीक है। तो शुरू करते हैं यार। मैंने देखो इस वीडियो के अंदर ना ऐसे ही सब्जेक्ट्स लिए हैं जो कि बेसिक सब्जेक्ट्स हैं। मैं चाहता तो मशीन्स के बारे में भी बात कर सकता था, मैं चाहता तो बड़े-बड़े टॉपिक्स के बारे में बात कर सकता था, लेकिन यार ऐसा ना अनजस्टिफाइड हो जाएगा कहना, क्योंकि आखिरी मंथ के अंदर एक स्टूडेंट पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से ये चीजें नहीं की जा सकती। तो सबसे पहले सब्जेक्ट पे चल रहा हूं, नेटवर्क। अब देखो नेटवर्क में ना यार जो चीज आप इजीली कवर कर सकते हो वो है नेटवर्क का बेसिक। अब मैंने इसमें सिर्फ 5 घंटे लिखे हैं क्योंकि नेटवर्क के बेसिक का ना आपको आइडिया थोड़ा सा होगा बेटा, आप लोग ट्वेल्थ में भी पढ़े हो, इंजीनियरिंग में भी मेरे हिसाब से केवीएल, केसीएल, नोडल मैश ये चीजें आती होंगी, तो इन कॉन्सेप्ट्स को आप ब्रश अप कर सकते हो बहुत अच्छे से, और इसमें 2 नंबर तक का वेटेज आना संभावित है, पॉसिबल है।
फिर आता है एसी एनालिसिस। देखो इलेक्ट्रिकल वालों के लिए ना ये एसी एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ये 15-16 घंटे लेगा, ठीक है, और इसमें मैं इंक्लूडिंग रेजोनेंस की बात कर रहा हूं, लेकिन बेटा इसका वेटेज ना प्रीवियस ईयर्स के हिसाब से सबसे ज्यादा रहा है। अब देखो आने के चांसेस तो यार कपल्ड सर्किट के भी हैं बहुत ज्यादा, लेकिन क्या होगा कपल्ड सर्किट थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होता है, उस पर प्रैक्टिस ज्यादा मांगता है, उसको स्टडी करने में टाइम लगता है। यहां पे आपको बस एक कॉम्प्लेक्स नंबर का बेसिक पता होना चाहिए और यहां ट्वेल्थ की फिजिक्स का बेसिक पता होना चाहिए। तो यहां बेटा आप 20 टू 25 आवर्स के अंदर अगर जीरो से कर रहे हो, मैं तब 20 टू 25 आवर्स गिन रहा हूं, तब आप 5 मार्क्स टारगेट कर सकते हो, ठीक है। अब जिन बच्चों का ऑलरेडी थोड़ा सा बैकग्राउंड है, ऑलरेडी थोड़ा सा जानते हैं, वो चाहें तो इस लिस्ट में टॉपिक को रिप्लेस कर सकते हैं। जैसे मान लो किसी को बेसिक आता हो तो वो मे बी ट्रांजिएंट के पीछे जा सकता है, या मे बी वो कपल्ड सर्किट के पीछे जा सकता है। बट जिस बच्चे को कुछ भी नहीं आता, अगर वो ये दो चीजें कर ले, 20 से 25 घंटा लगेगा, आप 5 नंबर गेन कर सकते हैं। अगला है भाई कंट्रोल सिस्टम। कंट्रोल सिस्टम में देखो यार आपका सिग्नल फ्लो ग्राफ और ब्लॉक डायग्राम बेसिक टॉपिक है, लेकिन उससे कभी क्वेश्चन आता है कभी नहीं आता है। उसके बाद अगला चैप्टर होता है टाइम रिस्पॉन्स। इसमें आपको ना स्टेडी स्टेट और ट्रांजिएंट दोनों करना है। यहां से आप 2 नंबर एक्सपेक्ट करके जा सकते हो gate exam के अंदर। और इजी टॉपिक है, फॉर्मूला बेस्ड टॉपिक है, इसके अंदर कोई बहुत ज्यादा दिमाग नहीं लगाना होता है। और कंट्रोल सिस्टम के लिए ना आपको लैप्लास आना चाहिए, तो आप चाहो तो पहले लैप्लास कर सकते हो, उसके बाद कंट्रोल पे आ सकते हो। इसका वेटेज मैं एक्सपेक्ट करके चल रहा हूं बेटा 2 नंबर का, ठीक है। फिर स्टेट स्पेस एनालिसिस, ये बेटा छोटा टॉपिक है, काफी 5 घंटे में कवर हो जाएगा। इससे श्योर शॉट एक क्वेश्चन आ जाता है, मतलब ये मान के चलो 90% ऑफ द एग्जाम में एक क्वेश्चन जरूर इसका रहता है। फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स जानता हूं टफ है, लेकिन ये दो ऐसे टॉपिक है बेटा जिनसे श्योर शॉट क्वेश्चन आता है, बोडे प्लॉट और नाइक्विस्ट प्लॉट। अगर दो में से एक से भी क्वेश्चन आया ना तो 2 नंबर का वेटेज तो बनेगा ही बनेगा, 3 नंबर तक भी इसका वेटेज जा सकता है। तो आप यहां पे आराम से बेटा 6 टू 7 मार्क्स कंट्रोल में टारगेट कर सकते हो। और इसके लिए आपको टाइम थोड़ा सा देना पड़ेगा यार, 15, 5, 20, 20 एंड 30 आवर्स, ठीक है, इतना तो आपको टाइम देना पड़ेगा। अगर इसमें से आपको कोई टॉपिक आता है तो आप राउथ क्राइटेरिया के पीछे भी जा सकते हो, हो सकता है एक क्वेश्चन राउथ का आ जाए, लेकिन आप रूट लोकस छोड़ सकते हो, आप ब्लॉक डायग्राम छोड़ सकते हो, और चाहे तो सिग्नल फ्लो ग्राफ आप कवर कर सकते हो। ये उन बच्चों के लिए कह रहा हूं जिनका थोड़ा सा बैकग्राउंड है ऑलरेडी कंट्रोल में, जिनके कुछ टॉपिक्स कवर्ड हैं। अगर कुछ भी कवर्ड नहीं है तो बेटा अगर आप इतना भी कर लोगे तो आप 6 नंबर तो ला सकते हो।
अगला होता है signal and system. Signal and system में बेटा तीन ट्रांसफॉर्म सबसे इंपॉर्टेंट है, इनको तैयार कर लो। इसके लिए प्री रिक्विजिट क्या है कि बेसिक, बेसिक मैथमेटिक्स आपका क्लियर होना चाहिए, जैसे इंटीग्रेशन, डिफरेंशिएशन, ये बेसिक चीजें आपकी क्लियर होनी चाहिए, और थोड़ा सा बेसिक सिग्नल्स के बारे में आइडिया होना चाहिए, ठीक है। कॉजल, नॉन कॉजल ये सब नहीं भी पता हो चलेगा, लेकिन ये तो पता हो कि सिग्नम फंक्शन क्या होता है, यूनिट स्टेप क्या होता है, इंपल्स क्या होता है, ये बेसिक चीजें पता होनी चाहिए। तो देखो फूरियर ट्रांसफॉर्म से दो नंबर का सवाल आएगा ही आएगा, दस से बारह घंटे लगेंगे। ऐसे लैप्लास, लैप्लास क्योंकि प्री रिक्विजिट हो जाएगा कंट्रोल के लिए, इसीलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और जेड ट्रांसफॉर्म। तो आप यहां पे भी बेटा फाइव टू सिक्स मार्क्स गेन कर सकते हो अराउंड थर्टी आवर्स में, ठीक है, अराउंड थर्टी आवर्स में। बात क्लियर हो गई है। अब इसके बाद एनालॉग, ठीक है, एनालॉग में देखो ओपैम्प का क्वेश्चन अच्छे से आता है, दो से तीन नंबर का सिर्फ ओपैम्प ओपैम्प आ जाता है। पंद्रह घंटे में ना इसका आप नेगेटिव फीडबैक कवर कर लो, पॉजिटिव फीडबैक अगर ऑसिलेटर छोड़ भी देते हो कोई बात नहीं, नेगेटिव फीडबैक कवर कर लो, तो तीन नंबर तक ये पूछा जा सकता है। बीजेटी और मॉसफेट बाइसिंग रिसेंट ईयर्स में हमने देखा है मॉसफेट पे सवाल आने लग गया है, बट मॉसफेट की जो बाइसिंग वाला पार्ट है, जो डीसी एनालिसिस वाला पार्ट है, वो बहुत छोटा है, वो हद से हद बेटा तीन चार घंटे कंज्यूम करता है, क्योंकि डीसी बाइसिंग चाहे मॉसफेट की हो चाहे बीजेटी की, प्योरली नेटवर्क बेस्ड है। अगर किसी को केवीएल केसीएल लगाना आता है ना डीसी सर्किट में, तो ये टॉपिक कर सकता है। तो यहां पे भी मेरे बच्चों आप चार से पांच नंबर एक्सपेक्ट कर सकते हो इन 25 टू 30 आवर, ठीक है। और अगेन उन्हीं बच्चों की बात कर रहा हूं जिनका बेसिक एकदम गायब है, जीरो से करना चाहते हैं। अगर किसी को कुछ आता है ऑलरेडी एनालॉग में तो what can they do extra. इसके अलावा आप प्रायोरिटी पे रख सकते हो पॉजिटिव फीडबैक ओपैम्प का और फिर डायोड सर्किट, ये दो टॉपिक, ठीक है। एसी एनालिसिस छोड़ देना अगर अब तक नहीं किया है भाई, उसके पीछे भागने की जरूरत नहीं है। पावर सिस्टम में देखो मैंने एक ही टॉपिक लिया है फॉल्ट एनालिसिस, क्योंकि ये प्योरली, ये बेटा प्योरली पर यूनिट सिस्टम और नेटवर्क एनालिसिस पे बेस्ड है। तो अगर आप पर यूनिट तैयार कर लोगे, वो तो मैं वैसे ही फॉल्ट के अंदर ही पढ़ाया हुआ हूं, और नेटवर्क एनालिसिस अगर आपको आता है तो आप फॉल्ट के सवाल बना सकते हो, ठीक है। और फॉल्ट से श्योर शॉट क्वेश्चन आता है पावर सिस्टम में, गेट में। क्या है ना, करने के लिए देखो ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन आसान यूनिट है लेकिन लंबी है, और उससे एक या दो नंबर का आएगा, उसमें चैप्टर है आठ से दस, लेकिन फॉल्ट में तीन या चार चैप्टर हैं जिससे दो से तीन नंबर का वेटेज आना ही आना है, ठीक है। तो भले ही पावर सिस्टम एक एडवांस सब्जेक्ट है, फिर भी मैंने इसका एक ऐसा टॉपिक चूज किया है which is sure shot in GATE exam.
फिर पावर इलेक्ट्रॉनिक्स, देखो पावर इलेक्ट्रॉनिक्स के दोनों चैप्टर छोटे हैं, चॉपर इन्वर्टर, इनको करने के लिए रेक्टिफायर की नॉलेज की जरूरत नहीं है और इनसे श्योर शॉट क्वेश्चन GATE में पूछा जाता है। आज की डेट में रेक्टिफायर से ज्यादा प्रायोरिटी पावर इलेक्ट्रॉनिक्स में चॉपर इन्वर्टर को मिलती है। तो बेटा 20 से 25 घंटे आपको डेडिकेट करने पड़ेंगे और यहां पे आप 3 से 4 नंबर ला सकते हो। ठीक है, मैं किसी भी सब्जेक्ट के ना कोने कोने वाले टॉपिक कवर नहीं कर रहा हूं, मैं हर सब्जेक्ट के ऐसे टॉपिक कवर कर रहा हूं जिसमें टाइम कम लगे और मार्क्स आपको ज्यादा से ज्यादा मिले। मेजरमेंट में देखो, मेजरमेंट में आप क्या कर सकते हो ना, प्रैक्टिस करो ज्यादा से ज्यादा और आप ना 20 आवर्स के अंदर मेरा संकल्प बैच का कोर्स निपटा लो, क्योंकि इसमें ना ज्यादा प्रैक्टिस की आपको बहुत जरूरत नहीं पड़ेगी, ये बहुत शॉर्ट में हो जाएगा मेजरमेंट। और आईआईटी कानपुर पेपर करा रहे हैं तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं 3 से 4 नंबर का मेजरमेंट आएगा। तो आपको मैंने संकल्प बैच में 6 मैराथन कराए हैं, उनका टोटल ड्यूरेशन 15 से 20 घंटे के बीच होगा। अगर उतना देख के पिछले 5 साल के भी पीवाईक्यू लगा लोगे ना, मेजरमेंट बहुत अच्छे से हो जाएगा। इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स देखो, अब यहां से आपके मार्क्स बनेंगे। इंजीनियरिंग मैथ्स में ना आपको सबसे ज्यादा टाइम देना है linear algebra, sure short question है, कैलकुलस, ये दो चैप्टर हैं जिनसे 6-7 नंबर ला सकते हो। कॉम्प्लेक्स छोटा है इसीलिए इंक्लूड कर लिया है। यहां पे आप देखिएगा बेटा 30, 40, 45 टू 50 आवर्स अगर आप डेडिकेट करते हैं यहां पे, तो यहां पे आप 9 टू 10 मार्क्स आउट ऑफ 13 गेन कर सकते हैं। 9 से 10 नंबर तो बेटा ला ही सकते हो। ठीक है, प्रोबेबिलिटी थोड़ा टफ पड़ता है इसीलिए प्रोबेबिलिटी नहीं बोल रहा हूं। फिर देखो एप्टीट्यूड, एप्टीट्यूड में सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस करनी है। यहां पे आप ब्रह्मास्त्र बैच फॉलो कर लीजिएगा सौरभ सर का। तो अगर आप ब्रह्मास्त्र बैच से प्रैक्टिस कर लोगे बेटा तो यहां पे आप 15 नंबर की तैयारी कर सकते हो। तो देखो मैंने जो टोटल वेटेज कवर किया है ना अभी तक सारे सब्जेक्ट मिला के, मैंने कोशिश की है कि आपको 55 से 60 मार्क्स की तैयारी हो जाए, क्योंकि 55 से 60 की तैयारी है और एक अच्छा एक्यूरेसी लेके रखते हो तो बेटा आप 50 अबव जाने का ड्रीम कर सकते हो। और इसके लिए ड्यूरेशन आपको कहीं ना कहीं लगेगा अराउंड 200 आवर्स अगर आप जीरो से कर रहे हो तो। बेटा अगर मैं 25 डेज भी काउंट करता हूं तैयारी के इफेक्टिवली, तो आपको जो है ना 8 आवर्स पर डे करना पड़ेगा, है ना। इससे कम में अब बात नहीं बनेगी। अब ये मत कहना सर लास्ट मंथ में भी टाइम नहीं, अब तक भी कुछ नहीं पड़ा, अब बताओ कैसे निकालें, क्योंकि आप लोग जानते हो मेरा नेचर, जनरली मैं इस तरह के वीडियोस नहीं बनाता हूं, लेकिन एक बच्चे का मैसेज मेरे दिल को कहीं ना कहीं छू गया कि यार हर बच्चा यहां पे रैंक सीक नहीं कर रहा है, हर बच्चा टॉप नहीं करना चाह रहा है, कुछ बच्चों का ऑब्जेक्टिव कुछ अलग है, but they also deserve to do well in GATE, इसीलिए ये बता रहा हूं। लेकिन अब अगर आप कहोगे सर इतना भी नहीं हम कर सकते, तो फिर बेटा इसके आगे तो इससे शॉर्ट सॉल्यूशन मेरे पास नहीं है। और आप जो भी टॉपिक्स तैयार कर रहे हो मैं आपको रिकमेंड करूंगा इस समय पे क्रैश कोर्सेज से कीजिएगा रैदर देन कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स। तो आपको क्या करना है, कोई भी टॉपिक जो जो मैंने आपको लिस्टिंग किए हैं क्रैश कोर्स से प्रिपेयर कीजिए, इसके बाद last five to ten years PYQ practice कर लीजिए, ठीक है जी। और इसके अलावा आप सब्जेक्ट टेस्ट दे दीजिए, that will be more than enough to prepare these topics, ठीक है। सब्जेक्ट टेस्ट के पार्ट टेस्ट भी दे सकते हो अगर उस सब्जेक्ट के बहुत ही कम टॉपिक हम लोग तैयार कर रहे हैं, ठीक है भाई, तो ये कर लीजिए। और इसके अलावा देखो हमने आपके लिए क्वेश्चन सीरीज लॉन्च कर दिया, आप वहां से भी कर सकते हो, क्वेश्चन हम लोग करा ही रहे हैं, ठीक है, सारे टीचर। और आपको एक बार रिवीजन भी कराएंगे, मंडे से स्टार्ट करेंगे नाइन्थ ऑफ जनवरी से के नोट सीरीज। तो के नोट्स में आपको शॉर्ट नोट्स प्रोवाइड कर देंगे, क्वेश्चन में आपको अच्छे क्वेश्चन करा रहे हैं। तो बेटा अगर आप इतना कर लेंगे ना तो लास्ट 25 टू 28 डेज के अंदर भी यू कैन डू वेल। तो होप लूज मत कीजिए, क्योंकि एक बार मेहनत करके देखो यार, एक बार मेहनत करके देखो, जो भी रिजल्ट आएगा, मैं नहीं कहता हूं आपको कुछ बहुत ज्यादा अच्छा मिल जाएगा, लेकिन अगर 25-30 दिन की मेहनत से आप कुछ अचीव कर गए ना तो आपका लाइफ में मोटिवेशन बढ़ जाएगा, सेल्फ बिलीफ बढ़ जाएगा, और वो लाइफ में सक्सेसफुल होने के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और देखो जो भी बच्चे 24, 25 वाले हैं बेटा, अगर वो हमारे साथ तैयारी करना चाहते हैं, आज रात तक उनके पास एक मौका है 23% ऑफ पाने का। तो फटाफट से अंकित ईएसई कोड लगाइए unacademy ऐप पे और मेरी गाइडेंस में आप लोग तैयारी कीजिए। अदर देन दिस देखो यार, हम लोग आपके लिए जो लेटेस्ट बैच है वो स्टार्ट कर रहे हैं 18 जनवरी से। इसमें मैं ओरिएंटेशन ले रहा हूं 18 को। इसमें 24 के लिए सिग्नल स्टार्ट कर रहे हैं शंकर सर और रेड्डी सर डिजिटल स्टार्ट कर रहे हैं। 25 वाले बच्चों के लिए हम लोग ओरिएंटेशन रख रहे हैं 18 को और फिर सिग्नल स्टार्ट हो रहा है। और ये जो बैच है ना, ये सब कुछ कवर कर देगा, GATE, ESE, IRMS और सिविल सर्विसेज। तो आपको कहीं जाने की जरूरत ही नहीं है। जितने भी टेक्निकल पेपर हैं, इवन पीएसयूज का भी एग्जाम है, वो इस बैच से क्लियर हो सकता है। और जो 23 वाले एस्पिरेंट है भाई, जिनकी तैयारी अच्छी चल रही है, प्लीज आप लोग 8 तारीख वाला टेस्ट मिस ना करें, क्योंकि ऑल इंडिया लेवल पे होगा, आपको एक अच्छा अंदाजा लगेगा अपनी तैयारी का। GATE पैटर्न पे होगा, GATE के टॉप एजुकेटर द्वारा क्यूरेटेड होगा और ये आपको बहुत अच्छा फीडबैक देगा आपकी प्रिपरेशन से related, and it will also give you scholarships. तो मिलते हैं 8 तारीख को AIMT के अंदर। एंड आई होप कि जिन बच्चों ने इस वीडियो की डिमांड की थी उन तक पहुंचे, उनको हेल्प करे। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा और अपना फीडबैक जरूर देना कमेंट सेक्शन में। साथ-साथ मुझे यह भी बताना और ऐसी क्या चीजें हैं जिनके बारे में मैं आप लोगों से चर्चा कर सकता हूं, ताकि आप लोगों तक इसी तरह का मोटिवेशन स्ट्रेटेजी पहुंचता रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Let's crack it.